नमस्कार, हमारे YouTube channel में आप सब लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप? I hope आप ठीक होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। बागवान साथियों, कभी आपने नोटिस किया है कि हमारे सेब के पेड़ों में जो पत्तियाँ होती हैं वो डार्क ग्रीन से लाइट ग्रीन या येलो कलर में परिवर्तित हो जाती हैं? क्या आपने इसके पीछे के कारण को जानने का प्रयास किया है? बागवान साथियों, इस वीडियो में हम आपको उसके बारे में जानकारी देने वाले हैं, तो इस वीडियो को स्किप ना करते हुए पूरा देखें। इसके पीछे जो मुख्य रीज़न है वो है माइट। जी हाँ बागवान साथियों, माइट एक मकड़ी जाति का एक छोटा सा कीट होता है। ये दिखने में जितना छोटा होता है उतना ही ज़्यादा ये खतरनाक भी होता है। ये हमारे बगीचों में बगीचों को पूरी तरह से प्रभावित करता है। ये हमारे सेब के पेड़ों में पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल को खा जाता है, जिससे फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया पूरी तरह से प्रभावित होती है और इससे भो इससे जो है पौधों को भोजन प्राप्त नहीं हो पाता है, जिससे नेक्स्ट ईयर की क्रॉप पे काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ता है। माइट का पता लगाने के लिए हमें अपने बगीचे की पत्तियों को लेंस से चेक करना पड़ता है, क्योंकि अपनी नंगी आंखों से हम इस तरह के कीट को नहीं देख पाते हैं। लेंस से ही हम पता कर सकते हैं कि हमारे बगीचे में माइट है या नहीं है। माइट दो तरह की होती है, एक europian red mite होती है और एक टू स्पॉटेड माइट होती है। दोनों ही तरह की ये माइट बहुत ही खतरनाक होती है। माइट हमारे बगीचे में बारह महीने प्रेजेंट रहती है। सर्दियों के टाइम में ये एग के रूप में हमारे पेड़ के तने की दरारों में या तने के छिलकों में प्रेजेंट होते हैं और जैसे जैसे ही इनको जो है नमी और अनुकूल वातावरण मिलने लगता है तो ये अंडे फूट जाते हैं और जिससे जो है एडल्ट माइट निकल जाते हैं। जैसे ही ये माइट जो बड़े होना स्टार्ट बड़े होते हैं तो फिर ये हमारे सेब के पत्तों पे अटैक कर लेते हैं और वहाँ से क्लोरोफिल चूस लेते हैं, जिससे हमारे पेड़ों में फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया प्रभावित होती है। माइट मुख्य रूप से हमारे सेब के पौधों पौधों के पत्तियों में निचली साइड को प्रेजेंट होती है, परंतु अगर ये ज़्यादा हो जाए तो पत्तों की ऊपरी सतह में भी माइट देखी जा सकती है। तो बागवान साथियों, अपने बगीचे से माइट को ख़त्म करने के लिए हमें ये काम सर्दियों से ही शुरू कर देना चाहिए। सर्दियों में जब हम टीएसओ या hmo की स्प्रे करते हैं उस टाइम हमारे सेब के पेड़ों के तने में एक लेयर बन जाती है। अगर वो लेयर अच्छे से बन जाती है तो फिर उस लेयर के कारण जो माइट के अंडे होते हैं वो सफोकेशन से मर जाते हैं। और इसके बाद हमें अगर जो माइट के एग्स होते हैं, अगर उन्हें कंट्रोल करना हो, इसके लिए oberon की 60 एम एल मात्रा को 200 लीटर पानी में मिला के इसकी आप स्प्रे कर सकते हैं। ये जो है माइट के जो एग्स होते हैं उस पर काम करता है और ये माइट के अंडों को डिस्ट्रॉय कर देता है। परंतु जैसे ही इन्हें फेवरेबल कंडीशन और नमी मिलने लगती है तो इसके बाद ये अंडों से निकल के बाहर आते हैं और इसके बाद ये हमारे सेब के पत्तों पे अटैक कर लेते हैं। एडल्ट माइट को मारने के लिए हमें अपने बगीचों में magister की 50 एम एल मात्रा को 200 लीटर पानी में मिला के स्प्रे कर देनी चाहिए, क्योंकि magister जो है एडल्ट माइट पे काफ़ी अच्छा काम करता है और ये एडल्ट माइट को ख़त्म कर देता है। या फिर वॉलनट स्टेज पे आप horticulture mineral oil की दो लीटर मात्रा को एक सौ अठानवे लीटर पानी में मिलाकर भी आप स्प्रे कर सकते हैं, जिससे जो है जो एडल्ट माइट या फिर जो एग्स होंगे माइट के, वो जो है सफोकेशन से मर जाते हैं और इससे हमारे बगीचे में माइट ख़त्म हो सकती है। तो बागवान साथियों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो और ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में शेयर भी करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।